नमस्तर फ्रेंट्स, मैं हुदी की और स्वागत कर दिया आप अपने यूट्यूब चैनल पर फ्रेंट्स बादो को लंबा तो हम सबी करना चाहते हैं पर क्या आपको बताएं कि हमारी दसंदर में ऐसे चिमिक मोज़ी जाती है इसको अगर आपने फानी बनागर अपने बादो में लगा लिया तो आपके बादो लंबे वही थी और इसके साथ जितने में ध्राय और डेमज वाल है वह भी फ्रेंट्स ही धीरे दीए करके रिपेर करता है अब बाद लंबकर में कोई रोकिर साहिस एस त पीडने का अमारे पॉंपे होली भी सकते है फ्रैंट्स विए वो सकने है कि उस लिए लुने शन्लिते कि नो दौन हमने बालों सीर्फावत लगा लगा थे तो उनके बाद बाद रंबे हो ईसाध यसाद वेल्ट ही प्रेंट्स ओही लगाने हम सब को पसंद नहीं है, जिदी ओही लगा औप Après मसाज करें, गई बार को अफिकत दोगाने कुछ है प्रेंट्स हमने कौन सा ओही लगाना चाहिए, बजार में कई तरह चोई नहीं, इस वाला भी और भी, भाला भी , आम, लार, बा, दाम, नारे करने के लिए आपको यहां पर दो करने के लिए आपको यहां पर दो कटोरी चावल लेना है आप इस दो कटोरी चावल को पहले अच्छे से पानी से क्लीन करेंगे क्योंकि यह जो हम राइस वोटर तयार कर रहे हैं यहां के बालों के लिए चमतकार से कम नहीं यह यह आपके महेंगी से महेंगी शैंपू ओई और कंडिशनर से बहुत ही अच्छ एक रात के लिए तो जरूर रखेगा यानि कि आपको इसको 24 गंटों के लिए तो जरूर ठोड़ना है क्योंकि friends जो वो पानी तयार होगा वो हमारा fermented rice water होगा friends यह जो पानी है यह आपको एक नहीं अनेक फायदे देगा अगर आप चाहें तो संत्रे के आफिर नीबू के छिल के डाल कर भी लख सकते हैं ताकि किसी भी तरह की over smell ना है friends उसके बाद जब आप इसको अगली सुबह देखेंगे friends आपको जो fermented rice water तयार हुआ है यह बालों के growth में बहुती ज़्यादा help करता है और friends अब आप इसको छान कर अलग करेंगे और जिस भी बरतन में आप इसको अलग करेंगे friends उसके बाद आपको इसको direct apply नहीं करना है आपको इसमें चार चमच चाय पत्ती का पानी एड़ करना है क्योंकि friends चाय पत्ती और चावल जब इन दोनों चीज़ों को मिलाकर लगाते हैं तो बालों की growth तो दूबनी तेजी से बढ़ती है और friends बाल बहुत ही ज़्यादा सिल्की और स्मूध भी हो जाते हैं कई बार हमारे बाल बहुत ही ज़्यादा रूखे और ड्राय लगते हैं यह जो चाय पत्ती का पानी है यह आपके बालों को सिल्की और स्मूध बनाता है और friends आप इसको किसी भी स्प्रे बोटल में या फिर बोटल में करके रखेंगे और उसके बाद आप इसको अपनी जडों से लेके बालों की लंबाई तक अपलाई करेंगे अगर कम से कम 30 मिनट तो आपको रखना है और हलकी सी मसाज करने है और उसके बाद अगर आप चाहें तो शैंपू कर सकते हैं और friends यह आपका फर्मेंटेड ड्राइस बोटर बनकर तयार है अब आप इसको अपलाई करेंगे सबसे पहले आप जडों में अपलाई करेंगे और उसके बाद बालों की लंबाई तक अपलाई करेंगे और friends इसको आप अराम से वीग में 2-3 बार यूज़ कर सकते हैं और friends रिजल्ट आपको बहुत अच्छा मिलेगा बालों के ग्रोथ भी होएगी और खराब हुए बाल बहुती जल्दी रिपेर भी हो जाएंगे और friends आप मुझे जरूर बताना की ये रेविडिया आपको कैसी लगी जब आप इसको अपलाई करेंगे उसका धल किसी मसाज कीजिएगा तागे जडों तक जाकर बालों को बढ़ा है अगर वीडियो एल्प फूल लगे हो तो लाइक शेर और चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा